Hi guys, welcome to vocabulary का daily dose और जैसा कि आप चानते हैं ये एक 1200 words का बड़ा premium exclusive words का collection है जिसमें हम हर रोज 10 important words को पढ़ते हैं और रोज सुबह 9 बजे time note कर लीजे morning 9 o'clock पर मैं words upload करता हूँ ये words important हैं CHSL, CGL, MPSI और जो भी अभी upcoming exams हैं उसके लिए आप से मुरा ये निवेदन है कि आप मेरे वीडियो को रोज एक से दो बार देखिए ताकि ये words आपको याद हो जाए दोस्तों बहुत महनत करके, research करके ये words मैंने लेकर आया हूँ आपके लिए और ये 40, sorry, 10 दिन के एसाब से 4 month का एक complete course है आपको कहीं भटकना नहीं है, रोज मेरे वीडियो देखने है 4 month में आपके सारे exams के important words आपको याद हो जाएंगे मैंने इसमें antonyms और synonyms दोनों का ही important collection रख दिया है तो चलिए, शुरू करेंगे हम आज की class पहला word है, accident जैसा की आप जानते है accident ये आपके लिए common सब्द है, आपने पहले भी सुना होगा accident के synonym पे नजर मार लीजे एक पर mishap, mishap मतलब accident, calamity, disaster, misadventure synonym में ये important word है, mishap मतलब भी accident होता है, दुरुगटना होता है calamity मतलब आपदाएं, या जैसे अभी भुकम पकाना, या फिर अभी निसर्ग, तूफान आया ये सब calamity में आते हैं, disasters होते है, natural disaster होते है इसका जो antonym है, उल्टा शब्द है, वो है law, purpose और provision मतलब किसी काम से, lawful होना मतलब आपने जान बूच के नहीं accident क्या होता, दुरुगटना है न, अचानक होने वाली घटना तो lawful जो होगा, वो सोच समझ कर और कानून के दायरे में रहकर या कानूनी रूप से किया गया होगा, या purposeful किया गया होगा या provisional होगा, कोई न, कोई इसका reason जरूर होगा इसलिए इसका, इसका ये antonym है, चली आगे देखते है next word accelerate, ये word तो आपको पता ही होगा जब हम किसी चीज़ की गती बढ़ाते हैं, speed up करते हैं किसी चीज़ को, न, speed up कर देते हैं तो हम उसे क्या बोलते है, accelerate जैसे गाड़ी में हमारे accelerator होता है तो accelerate, rate को excel बढ़ा देना इसके synonym क्या होंगे, increase या quicken इसका अर्थ क्या होता है, गती बढ़ाना इसका antonym क्या होता है, क्योंकि speed न करके ये क्या करेगा, slow करेगा retired कर देगा decelerate, accelerate का कर देगा, ये decelerate ये question में अक्सर पूछा जाता है decelerate, slow तो आपको पता ही है तो accelerate का उल्टा, decelerate ये था दो word, चली आगे चलते है exceed, यहाँ पे लिखा है exceed, देखे word याद रखो, एक word होता है c-e-d-e seed seed का मतलब होता है, transfer होना या आगे बढ़ जाना, ठीक है तो अगर आप exceed होते हो, तो obvious ये बात है, seed करोगे, मतलब आगे बढ़ोगे succeed, proceed superseed exceed, इसमें word वही आ रहा है seed तो seed क्योंकि आगे बढ़ना होता है अब मैं आपकी बात से exceed कर गया तो अगर मैंने आपकी बात मानी तो मैं agree करूँगा और मानूँगा, तभी तो हम आगे बढ़ सकते हैं दो व्यक्ति किसी बात के लिए सहमत हो तभी तो आगे बढ़ेंगे तो exceed मतलब consent consent करना मतलब आपकी या किसी की बात से सहमत होना तो दो बाते हैं exceed का synonym हुआ consent और agree इसका हिंदी मतलब होता है मान लेना और इसका जो opposite होता है वो होता है deny कर देना आस्विकार कर देना मैं नहीं मानता है बड़ा common सा शब्द है refuse कर देना ठीक है दोस्तों I think यह word आपको याद हो गया होगा एक दो बार और देख लीजिए इसके synonym पढ़ लीजिए याद हो जाएंगे चलिए चलते हैं next word में the next word is abundant देखो एक होता abundant एक होता abundant ठीक है यहाँ d-a-n-t spelling में ध्यान देना d-a-n-t एक होता d-u-n-t एक d-a-n-t एक d-u-n-t d-a-n-t वाला होता प्रचुर अधिक और d-u-n-t वाला होता खाली abundance यहाँ खाली स्थान यहाँ abundant है abundant मतलब होता copious यहनि plenty full plenty मतलब भी होता अधिक यह बहुत अधिक मातरा में किसी चीज़ का होना जैसे he has abundant of knowledge मतलब उसके पास बहुत अधिक मातरा में ग्यान है इसका जो उल्टा होगा बट obvious सी बात है अगर यह जादा है तो कम होगा scarce मतलब होता scarce यह spares good याद हो रहा होगा आपको चलिए चलिएंगे next word में next word is absolute हम क्या बोलता है you are absolutely correct तो absolute का मतलब होता स्वत है यह पून पून रूप से absolute यहने complete तो कई अलग-अलग meaning में इसका use देखने मिलता है autocratic absolute power है किसी के पास dogmatic क्यों अपनी बात प्याड़ जाएगा और किसी की कोई बात को वो मानेगा नहीं unlimited क्यों क्योंकि वो limited नहीं है वो उसके पास इतना unlimited and final जो चीज किसी और के पास नहीं है हम उसके इसके synonym लेते है अब अगर कोई चीज complete है तो वो आंशिक हो सकती है या लचीला हो सकता है तो partial होगा इसका उल्टा flexible या limited क्योंकि absolute में complete होगा तो limited होगा तो थोड़ा हो जाएगा यहां complete power था यहां limited power होगा है ना यह फर्क है इसको याद रखिएगा absolute का synonym हुआ autocratic, dogmatic, unlimited जबकि antonym हुआ partial, flexible, limited चलिए next word देखेंगे average अब इसमें तो एक word हमें देखने क्या मिल रहा है bridge bridge क्या करता है जैसे यह नदी बह रही है यहां पर एक रास्ता है इन दोनों को पास लाने के लिए हमने एक bridge बना दिया तो bridge ने क्या कर दिया अगर हमें नदी में bridge नहीं होता तो हमको आना कैसे घूम के पड़ता और ना जाने ही नदी कहां कहता होती हम तो घूम के आई नहीं पाते न तो bridge ने क्या कर दिया इधर की जमी इधर की जमीन के जो फासला है उसको कम कर दिया ऐसा ही यह word भी है average bridge करता है किसी चीज के फासले को कम करना या किसी चीज को कम कर देना संगशिप्त कर देना कल्टेल करना या शॉर्टन करना किसी ने का abridged version है मतलब कम शब्दों के संगशिप्त में समझा दिया और इसका antonym क्या होगा lengthen या expanded किसी चीज को और खीच देना और बड़ा कर देना और length कर देना उस चीज में ठीक है यह word भी समझ में आ गया bridge से याद करेंगे तो average फटा फटी याद हो जाएगा जैसे एक dictionary भी आती है Oxford की abridged version abridged में क्या हो रहा उसमें काम के important words दिये हैं और कम सब्दों में उसको समझा दिया गया आगे देखे next word is abortive यह word आप abortion से याद कर लो abortion abortion मतलब किसी चीज को विर्थ ही खतम कर देना abortion कई बार आपने देखा होगा ना war वाली movies में उनने का mission abort mission abort abort कर दो मतलब रोक दो खतम कर दो खतम कर देना किसी चीज को विर्थ useless कर देना abortive यह फूटलस यह फ्यूटाइल यह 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 यूजलस इसका मतलब क्या होता है useless आप चाहो तो याद कर लो useless अच्छा और इसका उल्टा क्या होगा fruitful यह successful simple word है क्योंकि यह useless हुआ तो यह fruitful होगा आपकी महनत fruitful होगी आप पढ़ते रहिए मेरे और भी वीडियोस है जिसमें मैंने errors को समझाया है silent rules समझाये spelling rules बताएं और भी सारे वीडियो में बनाते जा रहा हूँ उसे देखते रहिए तो fruitful होगी आपकी महनत चलिए और आगे देखते है abound abound का मतलब होता भरा हुआ होना abound याने भरा हुआ होना flourish समरद्धी abound पूरी तरह किसी चीज़ से भरा हुआ होना इसका मतलब है abound के लिए generally जो हम preposition यूज़ करते हैं वो हम in का भी यूज़ करते हैं और with का भी यूज़ करते हैं दोनों ही वर्ड आते हैं अब एक example लिखो मैंने कहा fish is abound in water समझना fish जो है abound in water है तो इसका मतलब ना वो बहुत सारे पानी में fish है बहुत सारे बहुत सारा पानी है और उसमें fish है और अगर मैं बोल दूँ abound with water fish is abound with water with water तो यहाँ पर पानी तो ठीक है लेकिन जो fish है ना उस fish ने बहुत सारा पानी पी लिया और इसके पेट में बहुत सारा पानी भरा हुआ है तो abound in भी use होता है और abound with भी होता है दोनों में फर्क ही है लेकिन हम generally use करते है with और abound मतलब होता है प्रचोरिया अधिक मातरा में होना इसका जो ulta या antonym word होता है वो होता है megar megar amount यानि बहुत ही कम मातरा में यैसे megar income यानि बहुत कम income हो रही है या scanty scanty मतलब भी scant मतलब कम दोनों का मतलब बहुत ही कम I think यह word भी अच्छे से याद हुआ आईए देखते हैं next word abode abode यानि रहने का स्थान it's aboding place abode करना मतलब आपका home where do you abode dwellings यह इसका मतलब होता जहां आप रहते हो इसका antonym क्या हुआ halt कुछ समय के लिए रुके हुए हो रहने वाला तो permanent हो गया halt कुछ समय के लिए रुकेगा और फिर वहाँ से चला जाएगा पर्च भी वही है कुछ समय के लिए रुकना तो abode यानि पर्मनिंट रहना और halt यानि कुछ समय के लिए रुकना तो ध्यान रखिए abode यानि रहने का स्थान abnormal अच्छा easy word है abnormal abnormal वो होता है जो normal ना हूँ abnormal नहीं है मतलब उसके जो वहवार होगा उसके जो conducts होंगे वो अजीब होंगे irregular होंगे या unusual होंगे normal तो नहीं होंगे abnormal हमने कई बार सुना है यह word abnormal यानि समान ये और इसका इंटरिम क्या होगा normal या typical कुछ खास ऐसे काम करने वाला जो जिसको देख के हम पहचा जाएंगे इसी विक्ती का काम है वो typical हो सकता है ठीक है तो हम इसको उल्टा मानेंगे इस word का abnormal का उल्टा typical तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर share करे like करे और अपने कमेंट करके बताएं मैं ये सारी मेनत आपके एक्जाम को ध्यान में रखके ही कर रहा हूँ और मेरी पूरी एशी आशा है कि आपका एक्जाम जरूर निकलेगा आपको सिर्फ मेरे वीडियो देखते रहना है और अपने सभी साथियों को दोस्तों को बताना है हम मिलेंगे कल फिर एक नए वीडियो के साथ तब करके लिए पढ़ाई करते रहिए स्टे सेफ टड़ा बाई बाई